हेलो स्वेंड्स कैसे आप सभी मैं निशानत गोईल आप सभी का वेज स्टेडी ग्रूप के इस ओनलेन यूटूब चैनल पर स्वाविक करता हूं अग्जाम में बुक्स पूछी आती है षार लेकर कौन है या यह बुक किसकी ऑटबियग्राफी है यह बुक किससे सम्मंदित है ऐसे प्रशन पूछे आते हैं बुक्स दिन में हजारों लिखी आती है हर लेखक लिखते हैं लेकिन हमारे एकजाम में वह बुक्स पूछी आती हैं जो किसी की autop basics प्र या किसी आउडिच अंदर्फ पूछी जाती है कि यो o टॉपिक आप अइसी आधाम है तो फैला question आता है कि लज्जा नामक बुस्तक किसके द्वारा रचित है बुक है लज्जा इस लज्जा बुक के author कोन है किसके द्वारा ये बुक लिखी गई है तो इसका नाम है तस्लीमा नसरीना most important है लज्जा बुक की लेखी का है तस्लीमा नसरीना option number A is right answer ये जो है ये बांगला देश की रहने वाली है ये कहां की रहने वाली है प्यारे बच्चों बांगला देश की रहने वाली है लज्जा कोश्चन है करेंट का कि तस्लीमा नस्रीना जो है option number A है इसने कहा है कि मेरे द्हान्त होने के बाद मेरी मृत्यू होने के बाद मेरी बोडी को मेरी जो dead body है उसे एम्स को क्या दे दिया जाए दान दे दिया जाए student के research करने के लिए तो question आता है किस लेखी का ने अपनी शरीर को अपनी देह को मृत्यू के बाद एम्स के अंदर मतलब टाल इंडिया institute of medical science इस एम्स के अंदर student को research research के लिए दान देने की क्या कर दिये गोशना की है तो वह है तस्लीमा नस्रीना है लज्जा नामे कुस्तक किसी है तस्लीमा नस्रीना किये option number a is right answer नेक्स बात करें अगर इसके बाद नेक्स कोशन आता है यामा नामक पुस्तक की रचना किस ने की तो इस question right answer है option number d महादेवी वर्मा ने की थी यामा नामक पुस्तक की रचना option number d is right answer नेक्स बात है हिंदी की महान रचना नेर्जा की रचना कोन है नेर्जा एक नाम है रचना है हिंदी की इसकी रचना कोन है तो इस question right answer है option number b महादेवी वर्मा ने लिखी गए इसकी रचना है नीर्जा फिक है नेक्स कोश्चन की बात करें गोदान उपनियास किसके द्वारा लिखा गया है ये सभी को पता होगा गोदान जो था ये मुईशी प्रेम चंद का है गोदान जो था उपनियास मुईशी प्रेम चंद के द्वारा लिखा गया था नेक्स्ट कोश्चन की बात करें हिंदी की परसिद कृती चित्तर लेखा के लेखा कोन है तो इस कोश्चन का रिट अंसर है अप्शन नमबर D भगवती चरण वर्मा है चित्तर लेखा की लेखी का अप्शन नमबर D is right answer कामयनी के लेखा का नाम क्या है कामयनी के लेखा का नाम है अप्शन नमबर A जय शेंकर परसाद अप्शन नमबर A is right answer परसिद कविता वली के रचेता कोन है कविता वली एक परसिद रचेता है जिसके लेखा कोन है रचेता कोन है अप्शन नमबर C तुलसी दास तुलसी दास की है कविता वली नेक्स्ट कोश्चन की बात करें कादंबरी नामक पुस्तक के लेखा कोन है तो इस कोश्चन का राइट अंसर है option number A बानवट बानवट की है कादंबरी रिपॉब्लिक नामक परसिद पुस्तक के लेखा कोन है तो इस question का रिट अंसर है option number D Plato प्लेटो ने लिखी है डिसरब्री नामक पुस्तक नेक्स question की बात करें राज तरंगनी के लेखक कोन है तो राइट अंसर है option number A कलहन जो है राज तरंगनी के क्या है लेखक है नेक्स question की बात करें मट के लेखक कोन है इस question का रिट अंसर है option number A बंकिम चंद्र चटर जी मट के लेखक है और यह भी द्यानक ने वंदे मातरम जो है देश का national song जो है उसके रचेता कोन है बंकिम चंद्र चटर जी है वंदे मातरम के नेक्स question की बात करें काम सुत्र के रचेता कोन है तो इस question का रिट अंसर है option number B वात्सियन वात्सियन है काम सुत्र के रचेता मरिग नईनी के रचेता कोन थे मरिग नईनी के रचेता option number C वरिंदावन लाल वर्वां क्या थे मरिग नईनी के रचेता थे Next Queshaan की बात करें देवदास के लेकक कौन थे? तो इस Queshaan का right answer है option number B शरत चंदर चटोपा ध्याय या दिखना है option number B शरत चंदर चटोपा ध्याय देवदास के क्यात्य लेकक थे? और बहुत बारे यह पूछी गई है एक्जाम के अंदर तो देवदास के रचेता कोन थे लेखा कोन थे शरत चंद चटोपा ध्याय थे नेट्स कोश्चन की बात करें उर्वशी नामक पुस्तक के लेखा कोन है तो इस question का right answer है, option number B, राम धारी सिंग दिन कर हैं, उर्वशी नामक बुस्तक के लेखक, option number B is right answer, गीत गोविंद रामक बुस्तक की रचना किस ने की, तो गीत गोविंद नामक बुस्तक, इस question का right answer है, option number B, जै देव, गीत गोविंद के रचना का रहे हैं, जै देव, next question की ब पता है रमायन के रचयता कोन थे महरिशी वालमी की जी थे जिन्होंने रमायन एक भगवान राम ची का काफी प्रवित्र गरंथ है माना जाता है इसमें पूरे राम का सीता का उनका अयोध्या का पूरा विवरन दिया गया है और इसके रचयता है महरिशी वालमी की जी है रमा टो है उसको च्वेश को सबसे बड़ा जो गरंत है वो कौन सा महा भारत है और और महाबातकर चाहिता कौन ते वेदव्यास, महिरशी वेदव्यास लिए लिखा था, महाभारत, रामायन था वालमी की के द्वारा, राम चरितर मानस तुलसी जासी के द्वारा, और महाभारत जो था वेदव्यासी के द्वारा लिखा गया था, पंच तत्र के लेखक कौन है most important है पंच तंत्र के लेखक कौन है तो इस question का राइट अंसर है option number B विश्नु शर्मा है option number B विश्नु शर्मा है पंच तंत्र के लेखक war and peace के लेखक कौन है इस question का right answer है option number B Leo Tolstai, Leo Tolstai क्या है war and peace के लेखक है option number B is right answer गीता रहसे के लेखक कोन है तो इस question का right answer है option number C बाल गंगादर तिलक जो है ये गीता रहसे के क्या है लेखक है जानते हो बाल गंगादर तिलक शक्तिमा देखा होगा गंगादर मायदर उसमें उनकी प्रेस रिपोर्टर कोन थी गीता विश्वाश्ती ठीक है वही गीता रहस है बाल गंगादर तिलक नेक्स बात करें चितंबरा के लेखक कोन है तो इस question का right answer है option number D सुमित्रा नंदन पंत जो है चितंबरा के क्या है ये लेखक है नेक्स कोशन की बात करें दास कैपिटल के लेखक कोन है ये हमारे लिए most important book है दास कैपिटल के लेखक है काल मार्स थे चिक बात करें Asian drama की लेखक कोन है तो इस question का right answer है Option number C घूनार मिडल अबस फ़क है रस आक करें Boston वाथी की या हमारे रचनह किस ने की भारत भारती की लचनह की थी मैथली शर्ण गुप्त ने option number D is right answer मैथली शर्ण गुप्त India peace freedom पुस्तक के लेकक कोन है इस question का right answer है option number A मुलाला अब्दुल कलाम है लेकक India wins freedom book के लेकक मुलाला अब्दुल कलाम book है इंड की India wins freedom next question की बात करें सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक के लेकक कोन है तो इस question का right answer है option number D दयानन सरस्वती है सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक के लेकक next आता है unhappy India के लेकक कोन है तो unhappy India इस पुस्तक के जो लेकक है option number D लाला लाजपत रही याँ दखना है unhappy India यह book किस ने लिखी है लाला लाजपत रही जी ने और लाला लाजपत रही जी कि अगर आप बात याँ दखना तो Punjab National Bank इंडिया में open होने वाला पहला भारतिय बैंक कौन सा था वो था Punjab National Bank Punjab National Bank की सापना कब की गई थी 1894 में की गई थी Punjab National Bank की सापना कब गई थी त्यान लखना हे Punjab National Bank भारत में खुलने वाला पहला पूर्ण भारतिय बैंक थै Punjab National Bank की जो सापना की गई थी वो की गई थी 1894 में किस ने की थी लाला लाजपत रही जी ने की थी और ये क्या थे एक सवतंतरता सेनानी थे फ्रिडम फाइटर थे पंजाब नेशनल बैंक की सापना ठार सो चुराणवे में लाला लाजपर रहे नहीं की थी कहां पर की थी लाहोर में की थी वर्तमान की बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक का हैड ओफिस कहां पर है न्यू नेक्स कोशन की बात करें निमे लिखित में से डॉक्टर हरिवांश राय बच्चन द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी थी हरिवांश राय बच्चन काफी भारत देश के काफी बड़े कभी माने जाते हैं अमिताब बच्चन जी के फादर हैं डॉक्टर हरिवांश राय जी कश्मीर में युद और कूट नीती पुस्तक के लेकक कोन है तो इस पुस्तक के जो लेकक है वो हैं प्यारे बच्चों option number आता है C C. दास गुपता है C. दास गुपता ने लिखिये कश्मीर में युद और कूट नीती option number C is right answer है context of happiness पुस्तक के लेकक कोन है context of happiness पुस्तक के लेकक इस question का राइट अंसर है option number C. ब्रेड रसेल है इस question का राइट अंसर है option number C next question की बात करें मेरी जिन्दगी किसकी आत्मकता है तो इस question का राइट अंसर है option number B Bill Clinton America के राश्पती थे ये Bill Clinton इनकी आत्मकता है autobiography है इनकी उसका नाम है मेरी जिन्दगी next question की बात करें business at the rate speed of short business at the rate speed of thought के लेकक कोन है तो इस question का राइट अंसर है option number C Bill Gates जानते हूं over all rich person रहने वाले दुनिया के सबसे अमीर आगमी रहने वाले हैं Bill Gates हैं हमेशा सी रहे हैं ये ठीक है मान लेते हैं रैंकी में कभी पहले से दूसरे दूसरे तीसरे पर आ जाते हैं लेकिन अमीरों के अगर बात करें हमेशा तो Bill Gates का नाम ही हम लेते हैं कि हम कहते हैं कई बार जादा Bill Gates मत समझ अपने आपको मतलब अमीर कहते हैं अपने कई बार तो बिल गेट्स ही दुनिया के अमीर आग्मों में जाने जाते हैं तो business at the rate speed of thought के लेखा कौन है बिल गेट्स है और Microsoft company के developer and founder कौन थे वो हैं बिल गेट्स है Next question की बात करें उत्तर राम चरितर नाटक किस ने लिखा था इस question का right answer option number C भाव भूती ने लिखा था Next question की बात करें My life पुस्तक के लेखा कोन है तो इस question का right answer है Option number 37 की बात करें तो option number B Bill Clinton है My life पुस्तक के लेखा कैं मेरी जिंदगी My life पुस्तक के लेखा कैं Bill Clinton है Option number B Next लाता है New York जल रहा है पुस्तक के लेखक कौन है? नियॉर्क जल रहा है इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस question का right answer है option number B. Dominic Leopold and Larry Collis. Dominic Leopold and Larry Collis क्या है? नियॉर्क जल रहा है इस पुस्तक के लेखक है? next question की बात करें महात्मा की शिक्षुता पुस्तक का लेखक कौन है? जिस पर the making of the महात्मा नामक फिलम आधारित है? तो इस question का right answer है option number D. फातिमा मीर है महात्मा की शिक्षुता इस पुस्तक की लेखक है फातिमा मीर है? option number D. is right answer. मुगल राज आनन्द ने निमे लिखित में से कौन सा लेखक किया था? उन्हेंने कौन से पुस्तक लिखी थी इनमें से? इस question का right answer है option number A. गाउं. मुलक राज आनन्द ने गाउं पुस्तक लिखी थी? इस question का right answer है option number A. next बात करें. long walk to freedom नामक पुस्तक के लेखक कोन है? option number A. आता है नेंसल मेंडेला. नेंसल मेंडेला जानते हो साउथ अफरीका के first black president कोन थे? नेंसल मेंडेला थे. और नेंसल मेंडेला डे कब बनाए आता है? 18 जुलाई को बनाए आता है हर साल. international नेंसल मेंडेला डे. इन्हें साउथ अफरीका का बापु जी भी कहा जाता है. क्योंकि इन्होंने काफी बुरे विश्व में शांती का परचार किया था और साउथ अफरीका के पहले black president भी थे ये. और इन्हें भारत का सबसे बड़ा नागरिक समान भारत अतन भी मिल नेक्स्ट कोश्चन की बात करें. इंडिका द्वारा लिखा गया था. इंडिका किसके द्वारा लिखा गया था? ये किस ने लिखी थी? इस question अप्शन नमर बी मैक्स नीज. मैक्स नीज ने लिखी थी इंडिका. अप्शन नमर बी is right answer. निम लिकित में से किसको अपने श्रेत्र में उतकर्ष्ट उपलब्दी और विदेशों में भारत की समझ को बढ़ावा देने के लिए प्रवासी भारते सम्मान से सम्मानित किया गया है. तो इस question का right answer है. इंडिया के काफी अच्छे writer थे. विक्रम सेट को क्या किया गया है प्रवासी भारते सम्मान से सम्मानित किया गया है. ऐप्शन नमबर अ इस राइड अंसर. प्रयावरन नियाए शास्थर पुस्तक के लेखक हैं. तो इस question का right answer है. ऐप्शन नमबर बी जश्टिस अशोक ए दिसाई. जश्टिस अशोक ए दिसाई की पुस्तकती प्रयावरन नयाए शास्त्र, next question की बात करें, the three mistakes in my life, three mistakes of my life, इस पुस्तक के लेखा कोन है, चेतन भगत है, जानते हो आप चेतन भगत, इंडिया के काफी अच्छे राइटर हैं, इनकी काफी बुक्स है, three mistakes of my life, five point someone, one, what young India want, ठीक है, one night at call center, two states, three mistakes of my life, five point someone, half girlfriend, इंडिया वट यंग इंडिया वान्ट डेवलेशन 2020 इन सभी बुक के रैटर कौन है वो है चेतन भगत है नेक्स्ट कोश्चन की बात करें निमिलिकित में से कौन सी रचना काली दासकी नहीं है तो काली दासकी कौन सी नहीं है रगवांशम है बिल्कु सही है अभिज्यान शे नहीं है बागि रगवांशम अभिज्यान शेकुतलब आ पुमार संभव किसकी रचना कार है आठ ए शास्त्र के रचना कार यह इस कोश्चन घेत आसर अप्षय नंबर सी भरत नश्कोश्चन की बात करें जैदेव द्राविठी गरंथ है जैदेव ने कौन सा गरंथ लिख निवे लिखित मुगल शहजादियों में से किसने परसिद पुस्तक हुमायू नामा लिखा है तो इस Qs का राइट अंसर है Option D गुल बदन बेगम ने लिखी है हुमायू नामा या दकनाए गुल बदन बेगम ने लिखी है हुमायू नामा Option D is right answer है नेक्ट बात करें निमे लिकित में से कौन सी कृति काली दास की है तो काली दास की इनमें से कौन सी कृति है तो option number D आता है मालवी का अगनी मालवी का अगनी जो है ये किसकी दौरा लिखी गई है काली दास ली के दौरा लिखी गई है तो आज़ी क्लास में प्यारे बच्चों आपके लिए इतना ही हम कुछ और करंट की बुक्स के साथ नेक्स्ट क्लास में आपसे जल्दी मुलाकात करेंगे तब तक के लिए घर पे रहें, खुश रहें, स्वस्त रहें और खूम मन लगाकर इसी तरीके से पढ़ाई करते रहे थान्यवाश प्रेंट्स